नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका आजके एक नए वीडियो में तो दोस्तों आजके इस वीडियो में हम बात करेंगे और एक आडियो बूक रिलेटेड एप्लिकेशन के बारे में इसके पहले कुकु एफेम, पॉकेट एफेम या स्टोडी टेल ऐसे बहुत आडियो बूक आडियो बूक रिलेटेड एप्लिकेशन का ट्यूटोडियल वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल में मिल जाएंगे पर आजके इस वीडियो में हम बात करेंगे और एक आडियो बूक रिलेटेड एप्लिकेशन से कैसे आप आडियो बूक सुन पाओगे इस एप्लिक आपको आगे भी मिलती रहें नमस्कार दोस्तों मैं हूँ कॉस्त अब आप देख रहे हो टेकी बॉन सो लेट स्टार्ट तो दोस्तों कुकु एफें पॉकेट एफें में यह श्टू डिटेल अप्लिकेशन की तरह आपका Amazon Prime का मिम्बर्सिव है तो आपको मिल जाता है initially 3 months का free trial और अगर आपका prime membership नहीं है और आप Amazon ID से login करते हो तो इस application में आपको initially मिल जाता है 30 days का free trial उसके बाद आपको कितना charges लगता है subscription का procedure क्या है आप free trial के बाद subscription करने से पर अपना payment cancel भी कर सकते हो अगर आप payment करके subscribe करना चाते हो तो membership में payment का क्या क्या option है यहाँ पे आपको audio book क्या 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 features मिल जाता है category में क्या क्या option मिल जाता है और audio book सुनने का procedure क्या है audio book related और भी क्या क्या statistics आपको मिल जाता है आज की इस वीडियो में tutorial के तरहा हम लोग step by step discuss करेंगे तो next नम चले जाएंगे मेरे mobile के screen पर तो देखिए तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे mobile के main screen पर जल्दी से open कर लेते है play store और play store open होते ही हम लोग search कर लेंगे audible तो आप देख सकते हो audible application का icon जल्दी से install button पर click कर देते है तो ये मेरे mobile पर install हो रहा है audible audio entertainment application install हो चुका है यहाँ पर open button पर click कर के मैं open कर सकता हूँ यहाँ हम लोग सीधे चले जाएंगे मेरे mobile के main screen पर आप देख सकते हो audible application का icon जल्दी से click कर के open कर लेते है तो application open हो थी आपके सामने आ जाएगा audible application में sign in का option तो अगर आपका पहले से audible में account हो तो नीचे sign in option पे click करके आप अपना id password दे के login कर सकते हो और अगर आप first time use कर रहे हो audible application तो get started option पे click कर दोगे तो आपके सामने open हो जाएगा audible application का main interface नीचे आप देखोगे आपको मिल जाएगा चार option home, library, discover और profile तो अभी profile option पे आप जाओगे तो उपर यहाँ पे आप देखोगे आपको मिल जाएगा application में sign in का option तो sign in option पे click करके आप यहाँ पे अपना mobile number और email id या password set करके sign in कर सकते हो और अगर आप first time audible application में login करना चाते हो तो नीचे create your amazon account option पे click कर दोगे फिर यहाँ पे आप देखोगे अपना first name, last name, email id एक password set कर लोगे जो minimum 6 character कर होना चाहिए और फिर create your amazon account option पे click कर दोगे तो आप हो जाओगे successfully login audible application में और आपके सामने open हो जाएगा इसका membership का option अगर आपका पहले से ही amazon में prime membership है तो इसका 3 months का free trial आप ले सकते हो और अगर आप एक amazon का prime member नहीं हो तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 30 days का free trial का option और उसके बाद आपका subscription चार्ज परेगा 1400 per month plus taxes आप इसको किसी भी time cancel कर सकते हो तो उसके लिए आपको google play store में जाके अपना subscription cancel करना है next billing cycle के 24 गंटे से पहले और अगर आप subscribe करना चाहते हो तो नीचे subscribe to premium plus option पे आप click कर दोगे तो आपके सामने open हो जाएगा google play से pay करने का option आप देखोगे starting का 30 दिन का free trial है उसके बाद 1400 per month charges है उसके लिए आपको payment के लिए नीचे continue option पे click कर देना है और जब भी आपका account verify होगा 2 रूपीज आपको यहाँ पे payment करना पड़ेगा जो 10 दिन के बाद refund हो जाएगा आप free trial के end में कभी भी अपना subscription cancel कर सकते हो 7 दिन पहले आपको एक trial end होने का reminder भी देया जाएगा और अगर आप pay करके subscribe नहीं करना चाते हो cancel करना चाते हो free trial के बाद तो next billing cycle के 24 घंटे पहले आपको अपना payment option cancel करना है Google Play Store में जाके और अगर आप pay करना चाते हो तो payment method पे आपको मिल जाएगा debit card, credit card से pay करने का option, UPI से और mobile payment wallet से pay करने का option अभी application के home option पे देखोगे आपको मिल जाता है उपर try audible free for 30 days का यहाँ पे offer नीचे आप scroll करके आजाओगे तो members सी purchase करने से क्या-क्या आपको features मिलता है वो आप details में देख पाऊगे फिर यहाँ पे कौन-कौन तरह का audio book आपको मिलता है पढ़ने को उसका भी सारा features यहाँ पे दिया हुआ है जैसे आप voice device में audible को connect करके सुन पाऊगे whisper sing for voice का option मिल जाएगा और कोई भी audible author को भी आप यहाँ पे follow कर पाऊगे तो कैसे इसको इसको इस्तेमाल करना है उसका भी यहाँ पे एक tutorial दिया हुआ है जैसे start your audible membership, select any title you'd like from the entire selection, download to your device and start listening तो application से जैसे आप यहाँ से सुन पाऊगे, आप download करके बाद में offline भी सुन पाऊगे नीचे आपको मिल जाएगा आपके wish list का option, कोई भी audible book को अगर आप अपने wish list पे add करके रखते हो या favorite पे add करके रखते हो, तो यहाँ पे सारा details आपको मिल जाएगा और फिर आप देखोगे, अलग-अलग category का बहुत सारे audible platform में आपको audio book सुनने को मिल जाता है जैसे category में यहाँ पे आपको मिल जाता है best seller, new releases, hear words trending, popular first listens, popular first listen from our plug catalog, LGTB QIA plus authors, top 10 free podcast और अगर आप subscribe नहीं भी करते हो, तो यहाँ पे आपको एक section मिल जाता है start listening without membership, listen free का option इस option पे जाके आप without subscription भी audible application से free में audio book सुन पाओगे तो यहाँ पर भी आप देखो के आपको मिल जाता है बहुत सारे audio book का category जैसे recommended free audible originals, audible original podcast, familiar classics, free sleep and meditation lessons यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक feature जहाँ पे आपको करना है secure phone और tap your bluetooth headphone to extend the sleeper time as the sound fit तो sleep mode में आप shake करके sleep timer, listening audio book को timer को बढ़ा सकते हो या अपने bluetooth headphone को tap करके भी कर सकते हो time extend अभी home option के बाद library option पे जाओगे तो यहाँ पे उपर आपको मिल जाएगा बहुत सारे category all category के अंडर आपको मिल जाता है सारी audio book को library में सजा के रखने का option आप title wise, not started, in progress, downloaded, finished ऐसे category wise भी सजा के रख सकते हो अपने library को इसके सिभा भी आपको मिल जाता है सारे audio book को library पे save करके रखने का option यहाँ भी आपको same category मिल जाता है फिर आप अलग से library में postcard को लग सकते हो, यहाँ पे episode, source, download का option आपको मिल जाता है और कोई भी audio book को अगर आप add to favorite या wishlist पे add करके रखते हो तो wishlist option पे उसका सारा list आपको मिल जाएगा इसके सेवा भी collection option पे आपको मिल जाता है all personal save सारे audio book जिसको आप favorite archive या new collection करके भी रख सकते हो इसके सेवा authors wise आप सारे audio book को library पे save करके रख सकते हो, series wise या journal wise भी आपको library में save करने का option मिल जाएगा library option के बाद discover option पे जाओगे तो उपर आपको मिल जाएगा search bar जहां से कोई भी audio book का नाम लिख के आप search कर पाओगे और सुन पाओगे उसके अलब अभी यहाँ पे आपको बहुत सारे category मिल जाता है जैसे discover something new, browse by category option पे आपको मिल जाता है fantasy, science fiction, mystery and thrillers, fiction, self development, view all का option और नीचे स्क्रॉल करके आप देखो के यहाँ पे और भी category में आपको मिल जाता है listen on the history and future of reproductive justice, wordpress music, audio book का भी options फिर आपको मिलता है our favorite from the plus catalogs, editor pick का option जहाँ पे आप सुन पाओगे hear my story, raising black voices, 100 lgtb, qia plus essential, 5 listens with alicia keys, our pick this month, 5 listens with any lequis अभी discover option के बाद profile option पे जाओगे तो यहाँ पे देखो के login के बाद आपका profile ready हो गया है, उपर आपका नाम, कितने book आप परे हो, title और कितना batch आपको मिला है, उसका count दिया हुआ है डाइने तरफ उपर आपको मिल जाएगा, एक settings का option, तो settings option पे जाके आपको मिल जाएगा, app setting में, data in storage, player, theme, connect to other apps, Alexa, notification पे आपको मिल जाएगा, post notification, email notification, customer support पे आपको मिल जाएगा, help and support, membership option पे आपको मिल जाएगा, details और legal option पे आपको मिल जाएगा, previous notice और terms of services, इसके लबब पे आपको मिल जाता है, additional notice, नीचे आपको मिल जाएगा, sign out का option, इस application से log out के लिए, और audible application का current version, आप कौन से device से log in हो, आपके account का email id, और marketplace का website audible.com, अभी अपने profile option के नीचे आप देखोगे, यहाँ पे आपको मिल जाता है, join audible today का option, achievement section पे आपको मिल जाता है, batch collection, listening level, listening time, recent activities पे आपको मिल जाता है, listen history, customer support option पे आपको मिल जाता है, यहाँ से फिर से help and support का option, और data and privacy option पे आपको मिल जाता है, your add privacy choices का option, join audible today option पे, sign up to start listening option पे जाके, आपको फिर से यहाँ पे मिल जाएगा, membership subscription का option, batch collection पे जाके, जितना भी application को आप यूज करोगे, आपको मिल जाएगा batch, listening level option पे जाके, जितना भी audible application से आप audiobook सुनोगे, उतना count यहाँ पे हो जाएगा, और आपका achievement level यहाँ पे बढ़ेगा, listening time option पे जाके, today, daily, monthly, total, आपने कितना audiobook, कितने time के लिए सुना है, उसका count यहाँ पे आप रख पाऊगे, listen history option पे जाके, आपको मिल जाएगा, जो भी audiobook सुनते हो, आपका पूरा history, help and support option पे जाके, आपको मिल जाता है, application related सारे help का option, नीचे आपको मिल जायता है, customer support के, assistance के साथ, contact ask का option, और add previously choice option पे जाके, कौन सा add यहाँ से आप देखना चाते हो, वो आप select कर सकते हो, अभी यहाँ से कोई भी audiobook आप click करके open कर लोगे, उपर आ average rating, नीचे audiobook को सुनने के लिए play button, उसके बाद इसको आप अपने library पे add कर सकते हो, और more option पे click करके, इसको आप purchase कर सकते हो, या अपने wish list पे add कर सकते हो, फिर summary option भी मिल जाएगा, audiobook related सारे summary details, यहाँ पे read more option पे click करके, आप summary details में पर सकते हो, नीचे आपको मिल जाएगा, audiobook related product details जैसे कब release हुआ है, language क्या है, publisher कौन है, उसके बाद आपको मिल जाएगा, इस audiobook related और भी कुछ suggested audiobook का option, you may also enjoy explore title in the world literature, इस category में, फिर नीचे आपको मिल जाएगा, इस audiobook के author related और भी कुछ author का suggestion, और last पे आपको मिल जाएगा, इस audiobook का average review rating, यहाँ पे खुद भी आप review लिख सकत हो, अभी audiobook का sample सुनने के लिए, आप sample बटन पे क्लिक करके, इसका छोटा सा part आप play करके सुन सकते हो, और अगर आपको full audiobook सुनना है, तो play बटन पे क्लिक करके, आप पूरी audiobook को audible application से सुन पाओगे, तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने देखा, audible audiobook application यूज करके, कै कैसे यहां से कोई भी audiobook आप सुन पाओगे, इसका सारा features मैंने details में step by step एक tutorial वीडियो की तरह आपके साथ discuss किया, और यह भी मैंने आपको बताया, इसका subscription charge और payment procedure, आपको Amazon account से ID login करते हो, audible में तो आपको मिल जाता है कैसे 30 days का free trial, और अगर आपका prime membership Amazon का already है, तो उस ID से login करन अगर आप subscribe नहीं करना चाते हो, तो कैसे आप cancel करवा होगे अपना subscription, वह भी मैंने आपके साथ discuss किया, तो उमीद करता हो आपको इस वीडियो से कुछ फाइदा हुआ, टेक्नोलोजी के बारे में आपको कुछ नया सीखने को मिला, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग वीडियो में जहां सीखेंगे टेक्नोलोजी के बारे में नया कुछ, क्योंकि ज्यान बाटने से बढ़ता है, आप मुझे कॉमेंट करके बताओ कि आपको आपको कैसा लगा, क्योंकि नीचे कॉमेंट बॉक्स आपके लिए है, तो तब तक के लिए जैहीन, बंदे मातरम, बाई!